Hello guys, welcome to KRISHI CROCHET channel. तो आज मैं आप लोगों को 5 नंबर कृष्णा जी के लिए जो खड़ा वाला खड़ा रहते हैं कृष्णा जी के लिए धोती और ये पटका बना के दिखाऊंगी। बहुत आसान तरीके से मैंने बताया, बहुत ही इजी है। और वीडियो में मैंने बता दिया कि आप बड़ा जैसे कि 8 नंबर, अ, कृष्णा जी के लिए आप कैसे बनाओगे, तो मैंने वीडियो में बता दिया। वीडियो स्किप मत कीजिए, पूरा देखिए, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगी। और ये धोती आप laddu gopal के लिए भी अगर बनाओगे वो भी मैंने वीडियो में बता दिया कि कितना चेन लेना है, कितना लेंथ आपको लेना है, उसमें बता दिया। तो इसीलिए वीडियो आप पूरा देखिए। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे आप मैसेज कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए ज़्यादा नहीं बात करते, बनाना स्टार्ट करते हैं। क्रोशिया हुक ले लिया 2.5 एम एम और ऊल ले लिया, ये 4 प्लाई ऊल है। और यहाँ पे 10 चेन बना लेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। 10 चेन बना लिया। आप क्या करेंगे, यहीं पे पकड़ के रखेंगे और यहाँ पे 3 चेन लेंगे, 1 2 3, यही 3 एक डबल क्रोशिया बन जाएगा। चेन लूप लेंगे और जहाँ पे देखिए मैंने नाखून में पकड़ के रखा, 1 2 3 और फोर्थ लूप में डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पे टोटल 2 डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद नेक्स्ट लूप में बनाएंगे एक बार डबल क्रोशिया, नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार डबल क्रोशिया। तो यहाँ पे जितना सारे चेन है सबके ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए लास्ट चेन तक आ जाइए। तो देखिए यहाँ पे टोटल 11 डबल क्रोशिया बन गया। देखिए मैंने 10 चेन लिया था, उसके बाद 3 चेन लिया, 3 चेन लेने के बाद 4 नंबर लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट किया। तो देखिए यहाँ पे 10 चेन लेने के बाद जो 3 चेन मैंने लिया था वही 3 चेन है एक डबल क्रोशिया, तो यहाँ पे 11 डबल क्रोशिया बन गया। अगर आप 8 नंबर, अ, कृष्णा के लिए आप, अ, धोती, अ, बनाना चाहते हैं तो कितना चेन लेना है आपको, 14 चेन लेना है। 14 चेन लेने के बाद और 3 चेन लीजिए, टोटल 3 चेन लेने के बाद 4 नंबर लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बना दीजिए। वही 3 चेन आप जब गिनेंगे 15 डबल क्रोशिया बन जाएगा। तो 15 डबल क्रोशिया में, अ, अ, 8 नंबर कृष्णा के लिए धोती पूरा परफेक्ट आ जाएगी। टोटल 16 डबल क्रोशिया हो जाएगी अ, 8 नंबर, अ, कृष्णा के लिए अगर आप धोती बनाना चाहते हैं तो। जिसके पास 8 नंबर कृष्णा है अगर बनाएंगे तो 14 चेन लीजिए। देखिए यहाँ पे 3 चेन लिया और ऐसे पलट दिया। पलट देने के बाद फर्स्ट लूप के ऊपर देखिए चेन के नीचे जो लूप है, ये देखिए लूप है चेन के नीचे, तो इसमें बनाएंगे एक बार डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट बार एक बार, फिर नेक्स्ट में एक बार। तो देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे जहाँ पे सेंटर हो रहा है, यानी कि आधा आधा इधर आधा इधर, बीच वाले ये जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर 2 डबल क्रोशिया बना देंगे।
अगर आप मार्कर लगा लीजिए, देखिए पूरा सेंटर में दो डबल क्रोशिया बना दिया। बाकी जितना यहाँ पे डबल क्रोशिया का चेन दिख रहा है सबके ऊपर एक एक बार बनाते हुए लास्ट तक आएंगे। ये जो तीन की चेन है, तीन की चेन के ऊपर जैसे मैंने स्टार्ट में दो बनाया, सेम लास्ट चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए लास्ट में जो तीन की चेन था उसके ऊपर दो डबल क्रोशिया बना दिया। इसके बाद तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और ऐसे घुमा देंगे। घुमा देने के बाद फर्स्ट वाला में एक बार बनाएंगे। देखिए चेन के नीचे जो लूप है उसमें बनाया तो दो हो गया एक ही लूप में। फिर हर लूप में एक एक बार बनाएंगे, आप सेंटर में नहीं बनाएंगे। जितना सारे है सबके ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए लास्ट तक आ जाएंगे और लास्ट में जो तीन की चेन है इसके ऊपर दो बना देंगे, स्टार्ट में दो और लास्ट में दो। तो देखिए लास्ट तीन की चेन के ऊपर दो बार बना दिया और स्टार्ट में दो बार बनाया, बाकी सबके ऊपर एक एक बार। अब यहाँ पे तीन चेन लेंगे, फिर ऐसे लूप को घुमा देंगे, फिर लूप लेंगे, पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर बनाएंगे। तो देखिए मैं पूरा सेंटर में आ गई हूँ। अब यहाँ पे दो बना देंगे, एक बना लिया, फिर और एक बार बनाएंगे। तो देखिए लूप कहीं पे भी डबल क्रोशिया मैंने नहीं बढ़ाया, बस सेंटर में मैंने बीचों बीच जहाँ पे हो रहा है आधा आधा, सिर्फ सेंटर में मैंने दो बना दिया एक ही लूप में। इसके बाद जितना सारे यहाँ पे लूप है सबके ऊपर एक एक पर बनाते हुए लास्ट तीन की जो चेन है वहां तक आ जाएंगे, यहाँ तक आ जाइए। तो देखिए लास्ट जो तीन की चेन था, तीन की चेन के ऊपर भी एक बार बना लिया, फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, फिर लूप को घुमाएंगे, पहला लूप छोड़ेंगे, देखिए पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर बनाएंगे डबल क्रोशिया। इस राउंड में कुछ भी नहीं करना है, कहीं पे बढ़ाना नहीं है डबल क्रोशिया, बस सब, सब लूप के ऊपर एक एक बार बनाते हुए लास्ट जो तीन की चेन है इसके ऊपर भी बना लीजिए एक एक बार। इस राउंड में एक भी डबल क्रोशिया नहीं बढ़ाना है। तो देखिए राउंड कंप्लीट कर लिया और लास्ट में तीन की चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बना लिया, उसके बाद तीन चेन बना लिया। अब क्या करेंगे, ऐसे लूप को घुमा देंगे। घुमा देने के बाद पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ इस राउंड पे हम क्या कहाँ लूप बढ़ाएंगे, डबल क्रोशिया बढ़ाएंगे, पूरा सेंटर में बढ़ाएंगे, ठीक है। अगर एक काम कर लीजिए, ऐसे फोल्ड कर लीजिए और देखिए यहाँ पे एक मार्कर पिन डाल दीजिए, ठीक है। जब तक यहाँ पे आएंगे आप बनाते हुए यहाँ तक आएंगे, तब यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बना दीजिए, बाकी सब में एक एक बार। तो देखिए लास्ट में तीन की चेन के ऊपर एक डबल क्रोशिया बना लिया, तीन की चेन के ऊपर एक, और जब मैं सेंटर में आई तो यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बना, बाकी सब में एक एक बार। अब क्या करेंगे, तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, ऐसे घुमा देंगे लूप को और जो चेन के नीचे लूप दिख रहा है इसमें बनाएंगे एक बार। तो एक ही लूप में दो बार हो गया, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार। तो इस राउंड में क्या करेंगे, जितना सारे लूप है यहाँ पे सबके ऊपर एक एक बार बनाते हुए आ जाएंगे और लास्ट में ये जो तीन की चेन है इसके ऊपर दो बार बना देंगे। यानी कि इस राउंड में तरीका यही रहेगा, स्टार्ट में मैंने एक ही लूप में दो बार डबल क्रोशिया बनाया और लास्ट में जो तीन की चेन है इसके ऊपर भी दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, लेकिन सेंटर में नहीं बनाएंगे। तो देखिए राउंड के एंड में पहुंच गई हूँ। ये जो तीन की चेन है इसके ऊपर दो बना देंगे, एक और दो। अगर आप छोटा laddu gopal के लिए अगर बनाना चाहते हो, जैसे कि कान्हा जी बैठने वाला, खड़ा वाला नहीं है, बैठने वाला laddu gopal के लिए आप बनाना चाहते हो, तो आप एक काम कीजिए, अब इतना राउंड मत बनाइए, यहाँ तक बना लीजिए। यहाँ तक बनाने के बाद मैं बता दूंगी आपको धोती का शेप कैसे को देना है। देखिए अगर यहाँ तक बना लेंगे ना, देखिए धोती का शेप आ जाएगी और बहुत छोटा बनेगा ये, क्योंकि laddu gopal तो बैठने वाला laddu gopal 5 number laddu gopal बहुत छोटा होता है। तो ये देखिए ऐसे यहाँ पे अगर स्टिच कर देंगे तो ये धोती का शेप आ जाएगी, बहुत छोटा सा laddu gopal के लिए। अगर कितना राउंड आप बनाएंगे, 1 2 3 4 5 और 6, 6 राउंड बनाने के बाद अब यहाँ पे स्टॉप कर दीजिए। तो लास्ट में देखिए मैंने दो डबल क्रोशिया बना लिया और यहाँ पे क्या करेंगे, 3 चेन लेंगे, लूप लेंगे और पहला लूप छोड़ेंगे और नेक्स्ट लूप में डबल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट लूप में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो सबके ऊपर एक एक बार बनाते हुए आ जाएंगे, सेंटर में आएंगे तो दो बना देंगे, ठीक है, बाकी सब में एक एक बार। देखिए राउंड के एंड में पहुंच गई हूँ और मैं सेंटर में दो डबल क्रोशिया बना दिया। ये देखिए एक ही लूप में दो डबल क्रोशिया। इसके बाद 3 चेन लेंगे, 1 2 3, 3 चेन लेने के बाद स्टार्ट में जो चेन के नीचे लूप है इसमें बनाएंगे एक बार, नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार, ठीक है। और यहाँ पे जितना सारे लूप है सबके ऊपर एक एक बार बनाते हुए लास्ट तक आ जाएंगे और लास्ट में जो 3 की चेन है इसके ऊपर दो डबल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए लास्ट में 3 की चेन के ऊपर दो डबल क्रोशिया बना दिया, बाकी सब में एक एक बार। अब इस राउंड में क्या करेंगे, 3 चेन लिया, लूप को ऐसे घुमा देंगे, पहला वाला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इस राउंड में कुछ बढ़ाना नहीं है, जितना सारे यहाँ पे डबल क्रोशिया है सबके ऊपर एक एक बार बनाते हुए लास्ट 3 की चेन के ऊपर भी एक बार डबल क्रोशिया बना लीजिए। एक भी डबल क्रोशिया बढ़ाना नहीं है, जस्ट सबके ऊपर एक एक बार लास्ट तक बनाते हुए आ जाइए। तो देखिए मैं बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट कर लेने के बाद सबके ऊपर एक एक बार और यहाँ पे एक चेन लेके धागा को काट दिया। अगर आपके पास 5 नंबर राधा रानी है तो स्कर्ट भी, ये जो मैंने बनाया ये स्कर्ट भी बन सकता है। मेरा चैनल में ऐसे भी बहुत सारे स्कर्ट है, उसमें से कोई भी डिजाइन आप उठाइए और इसमें यहाँ पे बना दीजिए डिजाइन। तो इस आ, आ, मतलब कि इसका जो हाइट है 5 नंबर राधा रानी के लिए काफी है, बहुत सुंदर स्कर्ट बन जाएगी। देखिए बहुत ही सुंदर लगेगा अगर इसके ऊपर दूसरा कलर देके आप फूल बना देंगे, कोई भी डिजाइन में आप, आपको जो पसंद है अगर आप फूल बना देंगे तो इस हाइट में 5 नंबर राधा रानी के लिए स्कर्ट एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पे बॉर्डर देंगे, बॉर्डर देने के बाद देखिए मैंने येलो कलर वूल ले लिया, यहाँ पे नॉट लगाएंगे। नॉट लगाने के बाद देखिए सीधा है, सबसे पहले हम क्रोज डालेंगे ऐसे, और यहाँ पे ऐसे ऊल को फंसाएंगे और एक चेन लेंगे। तो बना लिया एक चेन और ये जो धागा है मतलब कि ऊल है ऐसे साथ में ले लेंगे। एक चेन बनाने के बाद देखिए, एक चेन बनाने के बाद नेक्स्ट लूप में स्लिप स्टिच बनाएंगे। स्लिप स्टिच बनाया, फिर से एक चेन, नेक्स्ट लूप उठाएंगे और इसमें स्लिप स्टिच, एक चेन, नेक्स्ट लूप उठाएंगे, स्लिप स्टिच, एक चेन, नेक्स्ट लूप उठाएंगे, स्लिप स्टिच यानी इस लूप से बाहर निकाल दिया, फिर से एक चेन, फिर स्लिप स्टिच, एक चेन, स्लिप स्टिच और एक चेन। तो ये देखिए ये जो बॉर्डर है बहुत सुंदर लगता है। तो इसी तरह बॉर्डर आप पूरा लास्ट तक बना लीजिए। तो देखिए मैंने बॉर्डर दे दिया और लास्ट में आया, आके यहाँ पे एक चेन लेके धागा को हम काट देंगे। उसके बाद हम सुई लेके यहाँ पे फिनिशिंग कर देंगे इस धागा। तो देखिए मैंने थोड़ा सा ऊल कट करके सुई में पिरो लिया ऊल को और यहाँ पे क्या करेंगे हम धोती का शेप देंगे। और यहाँ पे देखिए नॉट लगा लिया धोती का शेप देने के लिए। ऐसे देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे और नेक्स्ट वाला को उठाएंगे, ठीक है, और फिर ऐसे। और यहाँ पे ये जो धोती का ये जो शेप है ना, ये शेप आना चाहिए तब अच्छा लगता है। इस तरह से हम पकड़ेंगे और फिर इसको भी हम साथ में लेंगे। देखिए ये जो धोती का शेप है ये शेप आना चाहिए, बहुत ही अच्छा लगता है तब धोती इस तरह से आना चाहिए। तो यहाँ पे हम नॉट लगाएंगे। देखिए पूरा बीचों बीच ऐसे आधा आधा नॉट लगाएंगे। कैसे, पहले यहाँ से लेंगे और यहाँ से उठाएंगे ऐसे। देखिए नीचे से डालेंगे ऐसे और थोड़ा सा धागा बांधने के लिए ऐसे छोड़ देंगे और इस तरह से हम पकड़ लेंगे। इस तरह से करने के बाद हम यहाँ डालेंगे ऐसे पीछे की तरफ हम खींचेंगे। बस यहाँ पे आपको बांधना है, कुछ नहीं करना है। फिर नीचे से ऐसे डालेंगे, यहाँ पे फिर से, फिर पीछे की तरफ आएंगे और यहाँ पे ऐसे बांध देंगे। धागा को काटेंगे नहीं, फिर एक बार देख लेंगे हुआ कि नहीं, नहीं तो फिर और एक बार चला देंगे। देखिए हो गया। जब आप पहनाएंगे इस तर, इस तरफ का ऐसे पहनाएंगे तब ये धोती का पीछे की तरफ चला जाएगा, वो ऐसे फोल्ड होके रहेगा। कितना अच्छा लगता है कि आप बना के देखो क्या हो गया। फिर दो चार गांठ लगाने के बाद यहाँ पे हम एक्स्ट्रा धागा को काट, देखिए ये जो है ना ये दोनों आना चाहिए। देखिए मैंने एक सैंपल मैंने बना लिया। तो देखिए ये इसे इसका भी एक नाम है, पता नहीं आप लोगों को मालूम होगा। तो ये वाला बनाएंगे। और मैंने देखिए यहाँ पे बॉर्डर दिया हुआ है, तो इसके लिए मैंने पर्पल कलर ले लिया। आपको लगे कि येलो कलर से आप बनाना चाहते हो तो उसके लिए भी आप बना सकते हो, लेकिन एक ही कलर में अच्छा लगता है। तो देखिए नॉट लगा लिया। यहाँ पे तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, लेकिन मुझे चाहिए चार डबल क्रोशिया। तो चार डबल क्रोशिया के लिए हम कैसे चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन चेन बनाया, फिर यहीं पे पकड़ के रखेंगे, एक दो तीन, यही तीन चेन एक डबल क्रोशिया बन गया। फिर देखिए एक दो तीन और फोर्थ लूप को उठाएंगे और यहाँ पे डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पे टोटल दो हो गया।
फिर नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे एक बार। तो देखिए यहाँ पे टोटल बन गया चार डबल क्रोशिया। फिर से एक एक चेन लेंगे और ऐसे, सॉरी यहाँ पे तीन चेन लेंगे, एक बना हुआ है और दो, ठीक है। ऐसे घुमाएंगे, घुमाने के बाद पहला लूप छोड़ेंगे और नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी चार के ऊपर चार ही बनाना है, यहाँ पे पांच नहीं बनाना है। नेक्स्ट लूप के ऊपर एक बार, फिर ये जो तीन की चेन है, तीन की चेन के ऊपर ऐसे लूप उठाएंगे और यहाँ पे ऐसे डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इसी तरह आपको कितना राउंड बनाना है मैं आपको बता देती हूँ। एक दो तीन, तीन राउंड बनाना है। तीन राउंड बनाने के बाद हम घर बढ़ाएंगे, ठीक है। दो हो गया, एक दो तीन, पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर ये तीन की चेन के ऊपर एक बार बना लेंगे। तो सॉरी मैंने तीन राउंड बोला था, देखिए मैंने टोटल पांच राउंड बना लिया, एक दो तीन चार पाँच। अब घर बढ़ाएंगे, तीन चेन लेंगे यहाँ पे और तीन चेन लेने के बाद नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर बनाएंगे एक बार डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे लूप बढ़ाना है। अब देखिए चार डबल क्रोशिया के बीच में बनाएंगे, ये होल में एक डबल क्रोशिया, एक चेन और इसी होल में फिर से और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए मैंने होल में बनाया। इसके बाद क्या करेंगे, इस तरफ दो डबल क्रोशिया है, पहला डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार बनाएंगे, फिर ये जो तीन की चेन है इसके ऊपर एक बार बनाएंगे, फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर बनाएंगे डबल क्रोशिया। फिर देखिए ये पैटर्न जो आया, एक डबल क्रोशिया एक चेन एक डबल क्रोशिया पैटर्न के ऊपर बना लिया। आप देखिए पैटर्न की होल में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया एक चेन, सेम इसी होल में फिर से बनाएंगे। फिर देखिए पहला जो डबल क्रोशिया दिख रहा है इसके ऊपर बनाएंगे एक बार डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया दिख रहा है इसके ऊपर बनाएंगे और फिर तीन की चेन के ऊपर लास्ट वाला जो है इसके ऊपर भी एक बार बना लेंगे, ठीक है। फिर से तीन चेन, एक दो तीन, देखिए तीन चेन लिया, तीन चेन लेने के बाद पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया। अब आ गया होल, होल यानी पैटर्न, पैटर्न के बीच में एक डबल क्रोशिया एक चेन, सेम इसी होल में फिर से डबल क्रोशिया, ठीक है। इसके बाद देखिए ये जो पहला डबल क्रोशिया दिख रहा है इसके ऊपर एक बार, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार, फिर देखिए डबल क्रोशिया दिख रहा है। अब आ गया तीन की चेन, तीन की चेन के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन, ऐसे लूप को घुमा लेंगे। तो देखिए तीन की चेन बना लिया, बना लेने के बाद लूप लेंगे, पहला लूप छोड़ेंगे और नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए पैटर्न का पहला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर बनाएंगे डबल क्रोशिया। आप पैटर्न में बनाएंगे पैटर्न डबल क्रोशिया, यहाँ पे दो चेन बनाएंगे, दो चेन, फिर यही पैटर्न होल में फिर से और एक बार डबल क्रोशिया। इसके बाद देखिए यहाँ से लेके जितना डबल क्रोशिया है सबके ऊपर एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा स्पीड बढ़ा देती हूँ और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। येलो कलर धागा ले लिया, ऊल ले लिया। लेने के बाद क्या करेंगे, जो स्टार्ट में तीन की चेन है इसमें हम डालेंगे क्रोशिया और सेम जैसे मैंने धोती में बॉर्डर दिया सेम उसी तरह बॉर्डर देंगे। एक चेन नेक्स्ट लूप उठाएंगे और ये धागा को साथ में लेके और यहाँ पे स्लिप स्टिच, एक चेन, स्लिप स्टिच, एक चेन, स्लिप स्टिच, एक चेन, फिर नेक्स्ट में स्लिप स्टिच, एक चेन, स्लिप स्टिच, एक चेन। अब आ गया चेन की होल। इस होल में क्या करेंगे, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो, दो चेन, सेम इसी होल में फिर से सिंगल क्रोशिया। आप नेक्स्ट लूप में बनाएंगे स्लिप स्टिच, एक चेन और नेक्स्ट लूप में बनाएंगे स्लिप स्टिच, एक चेन। अगर आपको इस बॉर्डर में प्रॉब्लम होती है तो आप आ, क्या करेंगे, सिंगल क्रोशिया से भी आप बॉर्डर दे सकते हो। आपको बॉर्डर ही देना है, ऐसा नहीं है कि यही में चलेगा, सिंगल क्रोशिया से नहीं चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सिंगल क्रोशिया में भी बॉर्डर देंगे तब भी अच्छा लगेगा। देखिए धागा काट लेंगे और बाकी धागा यहाँ तो देखिए ऐसे धोती में रखेंगे और बीचों बीच यहाँ पे सिल लेंगे, ठीक है। अगर आपको ये जो है इसका भी एक नाम है, हमको नहीं मालूम है, आपको मालूम होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दीजिए। तो ये जो है ना, ऐसे आपको लंबा चाहिए तो और एक राउंड आप बढ़ा दीजिए, बना दीजिए, एक राउंड चला दीजिए, तब क्या होगा ना, ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, क्योंकि धोती में ये थोड़ा सा लंबा अच्छा लगता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, ऐसे रखेंगे, पूरा बीचों बीच रखेंगे। रखने के बाद देखिए ऐसे पीछे से क्रोशिया डालेंगे, सॉरी सुई डालेंगे और यहाँ पे जैसे हम सिलते हैं इस तरह से हम सिल लेंगे। ये बांधने के लिए छोड़ दीजिए। फिर नेक्स्ट लूप डालेंगे और यहाँ पे ऐसे फिर नेक्स्ट डालेंगे, इस तरह से यहाँ पे सिल लेंगे। फिर से बैक आएंगे और पीछे लेके आएंगे, ये दोनों एक साथ आपस में बांध देंगे। अब यहाँ पे बॉर्डर देंगे। तो बॉर्डर के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से हम बॉर्डर देंगे, लिए नॉट लगा लेंगे और क्रोशिया में डालेंगे। डालने के बाद देखिए ये जो पहला चेन है, पहला चेन के ऊपर इसे क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
और ये जो निकला हुआ वूल है ऐसे रख लेंगे। नेक्स्ट देखिए आप जब बनाएंगे यहाँ पे सिंगल क्रोशिया देना है, अगर आपको ये वाला देना है तो इस यहाँ पे भी आप बना सकते हो सिंगल क्रोशिया। देखिए ये जो है इसके साथ में हम ले लेंगे थोड़ा सा पतला क्रोशिया लेंगे, अच्छा रहेगा। सिंगल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट लूप में जब आप बनाएंगे आपको दिखेगा, ऐसा नहीं है कि आपको दिखेगा नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे बॉर्डर बना दीजिए, एक चेन लेके धागा को काट दीजिए। तो देखिए मैंने ये धागा काट दिया और पीछे की आया, पीछे की तरफ आया तो यहाँ पे नॉट लगा दिया। अब देखिए येलो कलर वूल लिया, ऐसे मैंने सुई में डाल लिया। डालने के बाद यहाँ पे हम धागा डोरी डालेंगे ऐसे नीचे से, ठीक है। फिर ऐसे एक एक लूप उठाएंगे, इस तरह से एक एक लूप उठाएंगे और इस तरह से हम धागा डाल लेंगे। फिर एक एक लूप उठाएंगे और इस तरह से देखिए समझ में ही नहीं आएगा कि यहाँ पे मैंने धागा डाला। और इसके बाद क्या करेंगे, धागा को यहीं पे काट देंगे। काटने के बाद देखिए इसमें मैंने क्या किया, ऐसे मोती लगा दिया दो। अगर आपके पास मोती है तो मोती लगा दीजिए और ये पीछे की तरफ रहेगी तो ऐसे कुछ पता नहीं चलेगी, ठीक है। जैसे कि मैंने इसमें मोती लगाया तो इसी तरह लगा लीजिए मोती। अब देखिए आप बनाएंगे पटका। पटका के लिए देखिए फिर से वही चार डबल क्रोशिया बनाना है। तीन चेन ले लिया, इसके बाद एक दो तीन, फिर फोर्थ लूप में डबल क्रोशिया, नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक चेन लेंगे और ऐसे लूप को घुमा देंगे। घुमा देने के बाद देखिए धागा लेंगे, जस्ट चेन के नीचे जो लूप है इसी में डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए डबल क्रोशिया बना लिया। फिर लूप लेंगे, नेक्स्ट चेन के ऊपर डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन के ऊपर डबल क्रोशिया और फिर ये तीन की चेन के ऊपर लास्ट में एक बार डबल क्रोशिया। फिर एक चेन लेंगे और लूप लेंगे, जस्ट चेन के नीचे जो चेन दिख, ये देखिए चेन के नीचे ये जो दिख रहा है लूप, इसमें बनाएंगे डबल क्रोशिया। नेक्स्ट में बनाएंगे डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे डबल क्रोशिया और देखिए लास्ट में आएंगे, ये देखिए दो लूप दिख रहा है, ऐसे ऐसे आप सीधा करेंगे ना तो देखिए ये दो लूप दिख रहा है, इसके ऊपर बनाएंगे डबल क्रोशिया, इसके ऊपर बनाएंगे डबल क्रोशिया, फिर एक चेन और ऐसे घुमाएंगे। अगर इसमें आप, आपको प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पे आप तीन चेन लीजिए और ऐसे घुमा लीजिए, पहला लूप छोड़ दीजिए और नेक्स्ट लूप के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया और आप आ गया तीन की चेन, इसके ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, ठीक है। अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप इसी तरह आप बना लीजिए, कितना राउंड मैं आपको बता दूँ। तो इसी तरह आप उन टोटल 19 राउंड आप बना लीजिए, यानी कि 19 राउंड आप बना लीजिए। तो देखिए मैंने 19 राउंड बना लिया। बना लेने के बाद यहाँ पे देखिए हम लूप को बढ़ाएंगे, यानी डबल क्रोशिया बढ़ाएंगे, तीन की चेन लेंगे और ऐसे लूप को घुमा देंगे। घुमा देने के बाद देखिए फर्स्ट वाला लूप छोड़ेंगे और नेक्स्ट लूप में डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पे चार डबल क्रोशिया है, हम चार डबल क्रोशिया के बीच में बनाएंगे, देखिए होल में बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया, एक चेन, सेम इसी होल में फिर से डबल क्रोशिया। ये देखिए मैंने होल में बनाया, कोई चेन में नहीं बनाया। अब देखिए इस तरफ दो डबल क्रोशिया है, पहला डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया और ये जो तीन की चेन है इसके ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, फिर तीन चेन, फिर लूप को घुमाएंगे। घुमाने के बाद ऐसे धागा लेंगे, पहला लूप छोड़ेंगे, नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट देखिए ये पैटर्न का डबल क्रोशिया आ गया, पहला डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार, फिर इस होल में बनाएंगे जो एक चेन का होल है, डबल क्रोशिया एक चेन, इसी होल में फिर से। फिर देखिए पहला डबल क्रोशिया दिख रहा है एक बार, फिर नेक्स्ट दो बार, अब आ गया तीन की चेन, तीन की चेन के ऊपर एक बार बना लेंगे और फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, फिर पहला लूप छोड़ेंगे और नेक्स्ट लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया। देखिए यहाँ पे टोटल तीन बार हो गया। फिर ये जो पैटर्न का पहला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर एक बार, फिर होल में बनाएंगे, एक बार डबल क्रोशिया बना, अब दो चेन लेंगे, फिर डबल क्रोशिया बना दिया, यानी कि यहाँ पे देखिए भी हो गया, ठीक है। अब देखिए पहला जो डबल क्रोशिया दिख रहा है इसके ऊपर बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में बनाएंगे। अब आ गया है तीन की चेन, इसके ऊपर भी बना लेंगे और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। तो देखिए इस तरह से दूसरी साइड भी हम बना लेंगे। बस आपको हम स्टार्ट करके दिखा देते हैं। देखिए जो तीन की चेन है इस लूप में डालेंगे ऐसे क्रोशिया और यहाँ पे उल को फंसाएंगे और तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद देखिए नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। तो टोटल दो हो गया। आप बनाएंगे होल में डबल क्रोशिया, एक चेन, सेम इसी होल में फिर से डबल क्रोशिया। तो देखिए ये भी बन गया। अब देखिए आप दो लूप बचा है, दो लूप में पहला लूप के ऊपर यानी कि डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया। अब आ गया है ये तीन की चेन, तीन की चेन के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, ठीक है। आप क्या करेंगे, फिर तीन चेन लेंगे और ऐसे घुमा देंगे। घुमा देने के बाद देखिए चेन के नीचे लूप छोड़ देंगे, नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे, फिर होल में बनाएंगे, फिर इस तरफ तीन, तीन के ऊपर तीन बना लेंगे। जैसे कि मैंने ये वाला बनाया, आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ये वाला देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। फिर इस तरह यहाँ पे बना लीजिए। तो देखिए मैंने बॉर्डर दे दिया एक साइड, ठीक है, और दूसरा साइड हम कैसे बॉर्डर देंगे एक बार दिखा देते हैं। ऐसे नॉट लगा लीजिए, मैंने बस सिंगल क्रोशिया से बॉर्डर दिया, ऐसे क्रोशिया से डाल लीजिए। और ये जो तीन की चेन है, थर्ड चेन के ऊपर ऐसे क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाया, नेक्स्ट लूप के ऊपर एक बार सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट के ऊपर एक बार सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट के ऊपर सिंगल क्रोशिया और ये धागा को काट देंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर सिंगल क्रोशिया। अब होल आ गया, होल में एक बार सिंगल क्रोशिया, दो चेन, सेम इसी होल में फिर से एक बार सिंगल क्रोशिया। बाकी इधर से जितना लोग देख रहा है, जितना चेन दिख, दिख रहा है, ये एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार सिंगल क्रोशिया बना लीजिए। तो देखिए लास्ट में मैंने बना लिया, एक चेन लेके धागा को काट दिया। आप सुई से पीछे की तरफ आएंगे और यहाँ पे नॉट लगा लेंगे। तो देखिए बन गया है पटका। जैसे मैंने इसमें डेकोरेट किया, आप इसी तरह डेकोरेट कर लीजिए। आपके पास जो मटेरियल है, तो देखिए आपके पास जो मटेरियल है, मोती है, स्टोन है, आप डेकोरेट कर सकते हो। और मेरे पास 5 नंबर कान्हा जी नहीं है, यानी कि कृष्णा जी नहीं है जो खड़ा वाला खड़ा रहते हैं, तो नहीं तो मैं पहन के दिखा देते। देखिए मैंने यहाँ पे स्टोन लगाया और धोती में देखिए जैसे मैंने ये, इसके ऊपर भी मैंने स्टोन लगाया, तो इसमें ऐसे स्टोन लगा दीजिए। आपके पास मोती होगा, मोती लगा दीजिए। और क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच से बॉर्डर दिया, तो बॉर्डर मैं कैसे दिया मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। तो देखिए येलो कलर धागा ले लिया, धागा लेने के बाद स्लिप स्टिच से हम बॉर्डर देंगे। देखिए ये जो राउंड शेप है ना, इसमें देंगे और इसमें देंगे। अगर आपके पास स्टोन वाला चेन है तो वो भी चिपका दीजिए। देखिए मैं एक बार दिखा देती हूँ, एक राउंड ऐसे क्रोशिया डालेंगे पीछे की तरफ और यहाँ पे इस तरफ से धागा को बाहर निकालेंगे। मैंने बहुत सारा ड्रेस में बताया ऐसे। देखिए अगर नेक्स्ट लूप में ऐसे डालेंगे और धागा पीछे से लेंगे और इस लूप से निकाल दिया, फिर से लेंगे, फिर से निकाल दिया, फिर से लेंगे, ऐसे धागा नीचे से खींचेंगे, ऐसे देखिए ऐसे राउंड बन जाएगी। एक एक लूप में ऐसे डालेंगे और ऐसे धागा को बाहर की तरफ खींचेंगे। ठीक है, लास्ट में आ गए हूँ और यहाँ पे ऐसे एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद धागा को काट देंगे। धागा को काटने के बाद पीछे की तरफ सुई से ऐसे लूप उठा उठा के यहाँ पे स्टिच करके यहाँ तक आएंगे और ये जो लूप है इसके साथ हम बांध देंगे। देखिए मैंने जैसे कि जैसे कि यहाँ पे बांध दिया, यहाँ पे बांध दिया, यहाँ पे बांध दिया, यहाँ पे बांध दिया, तो इसी तरह आप बांध दे के बांध के आप यहाँ पे बॉर्डर बना दीजिए। तो देखिए मैंने एक सैंपल बना लिया, तो मैं दिखा देती हूँ। सेम उसी तरह मैंने बॉर्डर दिया, ठीक है। तो उसी तरह आप बॉर्डर बना दीजिए और यहाँ पे जैसे मोती लगा आप मोती भी लगा दीजिए, ठीक है। देखिए बेसिकली तो व्हाइट कलर से धोती बनता है, ठीक है। आपको पसंद जो है आप उसी से बना लीजिए पसंद आप। अगर आशा करती हूँ मेरा वीडियो अच्छा लगेगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।